जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कल भारत और West Indies के बीच में जो दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेला गया उसमें एक बहुत ही अजीब सा वाक्य देखने के लिए मिला। अक्सर अमूमन आप लोगों ने सुना होगा कि मैच जो है मतलब किन कारणों से लेट होता है। मौसम ख़राब होता है, बैड लाइट होती है, बारिश गिर रही होती है, पिच की कंडीशन ख़राब होती है, या फिर कुछ भी और रीज़न, मतलब ब्लैकआउट तक का हमने रीज़न सुना है। लेकिन कल जिस कारण से मैच लेट हुआ, मतलब थोड़ा बहुत नहीं, अच्छा खासा लेट हुआ, मतलब भारतीय समय अनुसार तो ये मैच ग्यारह बजे शुरू हुआ रात को। अब कारण क्या बताया गया भैया? कारण ये बताया गया कि ये जो लगेज वाली प्रॉब्लम थी भैया वो हो गई थी, मतलब खिलाड़ियों का लगेज ही टाइम पर पहुंच नहीं पाया, जिस कारण से ये इंटरनेशनल मैच इतना लेट हो गया। इसको लेकर West Indies क्रिकेट बोर्ड ने कहा कि कुछ ऐसी कंडीशंस आ गई थी जिनको कि हम चाहकर भी बदल नहीं सकते थे और इसी कारण से ये सब चीज़ें हुई हैं। बहरहाल जो हुआ सो हुआ। इस मैच में सबसे पहली बात तो ये कि पब्लिक का दिमाग इस चीज़ पर खैर चल गया कि भैया आखिर Suryakumar Yadav जो है वो अर्शदीप की जर्सी पहनकर क्यों खेल रहे हैं। तो उसका कारण तो यही था जो मैंने आपको बता दिया कि लगेज का इशू हो गया था। लेकिन इसके बाद भी इस मैच में कई सारी चीज़ें हैं जो कि भारत के खिलाफ गई। दरअसल एक नया तरीका अपना रही है भारतीय टीम, पूरी तरह से आक्रामक होकर खेलने का, शुरू से लेकर आखिरी तक। अब इस चीज़ में फ़ायदा और नुकसान दोनों हैं। मतलब एक तरफ से हम देखें तो आपकी टीम को इससे फ़ायदा भी है और एक तरफ से हम देखें तो इससे आपकी टीम को पूरा पूरा नुकसान भी है। नुकसान क्यों है कि भाई आक्रामक खेलने के चक्कर में आप लोग विकेट भी खो सकते हैं, जो कि कल हुआ। अब इन्हीं सब चीज़ों को लेकर कृष्णमाचारी श्रीकांत ने क्या कुछ कहा है, ज़रा जान लेते हैं इस वीडियो में। Team India के पूर्व क्रिकेटर और अपने समय के ताबड़तोड़ बल्लेबाज रहे कृष्णमाचारी श्रीकांत ने Team India के कप्तान Rohit Sharma को जमकर खरी खोटी सुनाई है। West Indies के खिलाफ जारी पांच मैचों की सीरीज के पहले दो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचों में रोहित के साथ पारी का आगाज Suryakumar Yadav ने किया है। पहले मैच में सूर्या ने सोलह बॉलों में चौबीस रन बनाए, जबकि दूसरे मैच में वो छह बॉलों में ग्यारह रन बनाकर आउट हुए। सूर्या वैसे तो टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं और तीसरे या चौथे नंबर पर खेलते हैं, लेकिन के एल राहुल की गैर मौजूदगी में वो पारी का आगाज कर रहे हैं। श्रीकांत का मानना है कि इस तरह से Suryakumar Yadav का कॉन्फिडेंस नीचे जा सकता है। पैनकोड पर दूसरे मैच के शुरू होने से पहले श्रीकांत ने कहा कि Suryakumar Yadav T twenty world cup दो हज़ार बाईस में नंबर चार पर बल्लेबाजी करने के लिए बेहतरीन खिलाड़ी हैं, तो आप उनसे पारी का आगाज आखिर क्यों कराना चाहते हैं? अगर आप किसी बल्लेबाज से पारी का आगाज कराना चाहते हैं, श्रेयस अय्यर को ड्रॉप करिए और ईशान किशन को टीम में जगह दीजिए। सूर्यकुमार जैसे खिलाड़ी को बर्बाद मत कीजिए। मैं आपको बता रहा हूं तब क्या होगा जब Suryakumar Yadav एक दो खराब पारियां खेलने के बाद अपना कॉन्फिडेंस गंवा बैठेंगे। श्रीकांत से पहले मोहम्मद कैफ भी सूर्यकुमार से पारी का आगाज कराए जाने को लेकर हैरान रह गए थे, जबकि भारत ने इंग्लैंड में ऋषभ पंत से पारी का आगाज कराया था। ईशान किशन डगआउट में बैठे हुए थे। वहीं जब टीम के तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार से इसको लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने भी इसका गोलमोल सा जवाब दे दिया। Bhuvi ने कहा था कि उन्हें सच में नहीं पता कि ऐसा क्यों कराया गया, लेकिन इसके पीछे हेड कोच राहुल द्रविड़ और कप्तान Rohit Sharma का जरूर कोई ना कोई थॉट प्रोसेस रहा होगा। लेकिन कृष्णमाचारी श्रीकांत सिर्फ यही नहीं रुके। दरअसल श्रीकांत ने भारत और West Indies के बीच पहले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के दौरान रवि शास्त्री के साथ कमेंट्री करते हुए दर्शकों को हंसने का एक बेहतरीन मौका दिया। उन्होंने रविंद्र जडेजा की खेल शैली के बारे में बात करते हुए श्रीकांत ने कहा कि आप क्या सोच रहे हैं, इंडिया दो सौ मारेगा या नहीं मारेगा? जड्डू कमॉन आपका एक्स कोच है इधर कमेंट्री बॉक्स में। दरअसल बासठ वर्षीय पूर्व बल्लेबाज ने आगे कहा कि शास्त्री भारतीय क्रिकेट के सबसे सफल कोचों में से एक रहे और उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में भी सराहनीय काम किया।
श्रीकांत ने कमेंट्री के दौरान रविंद्र जडेजा की जमकर तारीफ भी करी। उन्होंने कहा कि रवि शास्त्री के कोचिंग कार्यकाल में उन्होंने कितना बेहतरीन सुधार किया है। उन्होंने कहा कि जडेजा का खेल बहुत सुधर चुका है और उनमें अब कॉन्फिडेंस भी लबरेज है। रविंद्र जडेजा ने ऑस्ट्रेलिया में भी शानदार खेल कर दिखा प्रदर्शन किया था। वहीं जडेजा ने चोट की वजह से West Indies के खिलाफ वनडे सीरीज में हिस्सा नहीं लिया था, लेकिन West Indies के खिलाफ शुरुआती टी ट्वेंटी मैचों में उन्होंने वापसी करी। जडेजा West Indies के खिलाफ तीसरे और आखिरी वनडे मैच में खेलने के लिए तैयार थे, लेकिन वो टीम में वापसी करने के लिए पूरी तरह से ठीक नहीं हो सके। वो वनडे मैचों के लिए Team India के नामित वो कप्तान भी थे। हालांकि स्टार ऑलराउंडर पहले टी ट्वेंटी मैच में बल्ले से कुछ खास नहीं कर सके। उन्होंने एक महत्वपूर्ण विकेट जरूर लिया था। जडेजा दो चौके लगाने के बाद ही मतलब अच्छी लय में दिखाई दे रहे थे, लेकिन अंततः पारी के सोलहवें ओवर में एक गलत शॉट खेलकर तेरह बॉल में सोलह रन बनाकर वो ड्रेसिंग रूम की तरफ चले गए। बाद में जडेजा ने ऑलराउंडर जेसन होल्डर को शून्य पर आउट किया, अपनी टीम को महत्वपूर्ण सफलता दिलाई। जडेजा ने चार ओवर पूरे किए और सिर्फ छब्बीस रन दिए थे। जडेजा भारतीय टीम के उन ऑलराउंडर्स में से एक है जिनके ऊपर आप रिलाई कर सकते हैं। लेकिन Suryakumar Yadav को लेकर जो भी कुछ यहाँ पर टिप्पणी करी गई है वो वाकई में सही है, क्योंकि एक प्लेयर अगर टॉप ऑर्डर में खेलकर लगातार कम रनों पर आउट हो रहा है तो उसका कॉन्फिडेंट कहीं ना कहीं लोअर मिडिल ऑर्डर में खेलने को लेकर भी डेंट होता ही। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके जरूर बताएं। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।